बच्पन से मैं सुनते हुआ है हूँ कि बिजनस करने के लिए बहुत अधा पैसो की ज़रूद होती है एर इन फेक्ट आपने भी चीज़ सुनी होगी कि बिजनस करने के लिए बहुत अच्छा आपासा पैसा लगता है सबसे पहली category आपको business करना है लेकिन आपके पास पैसा नहीं है दूसरी category आपको business करना है लेकिन आपके पास कोई ऐसा extraordinary idea नहीं है जिसके through आप business कर पाओ तीसरी category आपको business करना है लेकिन आपके पास ऐसी कोई skill नहीं है ऐसा कोई talent नहीं है जहां से आप business कर पाओ चौती category आपको अपनी life के अंदर financial freedom चाहिए, अपनी life के अंदर खुद का boss बनना है अगर आप चार category से belong करते हैं तो आज का वीडियो end तक देखना क्योंकि आपके लिए वीडियो बहुत useful रहने वाला है और आपके हर सवाल के जवाब भी मिलेंगे और साथ साथ में कुछ ऐसे ideas में मिलेंगे जिसके जरीया आप कम investment के अंदर बड़ा business कर बाओ और मैं कुछ ऐसे real life examples भी देने वाला हूँ जिन्नोंने बहुत ही कम investment के साथ business start गया था और राइट ना उनकी कमनी करोडों का turnover कर रही है तो time waste के भीना let's begin business के लिए तेन चे सबस्रादा important होती है product, customer and profit और उसे सबस्रादा important होती है product क्यों product के जरी आपकी business की शुरुवात होती है और वहाँ से आप earn करते हो तो मैं आज आपको ऐसे 5 rules बताने वाला हूँ जिस 5 rules को follow करके आप कम investment के साथ अच्छी product के साथ market बबना business start करके earn कर सकते हो and साथ साथ में कुछ ऐसे examples भी बताने वाला हूँ जिनोंने इस 5 rules को apply करके business start गया था and बहुत ही कम investment के साथ and right now वो बहुत अच्छा का सा earn करते है तो चलिए चलते हैं अपने सबसे पहले rule की तरफ rule number one passion and profit हर इंसान की life में कोई ना कोई passion होता है चाहे वो dancing हो गया, singing हो गया, gaming हो गया, reading हो गया, cooking हो गया कई सारे passion होते है आपको सिर्फ करना यह है कि आपके passion को and लोग की need को connect करना है and वहाँ से profit generate करना है your passion plus people need equal to profit मानला आपका passion है dancing लोग की need है dance को सीखना तो आप offline या online लोगों को dance सिखा के वहाँ से पैसे generate कर सकते हो मानला आपका passion है gaming तो लोगों की need है हसना, roasting वाले वीडियोस देखना तो आप अपने gaming के साथ roasting करके लोगों को हसा के भी पैसे कमा सकते हो जैसे कैरी मिनाटी ने किया था यहाँ पर मैं आपके बहुत ही बड़ा example देना चाहूंगा निशा मधुलिका का जिनका बॉन उत्तरप्रदेश के एक छोटे से गाह में हुआ था उनका passion था cooking उन्होंने अपने passion को लोगों की need के साथ connect किया कि लोगों की need थी cooking को सीखना खाना बनाना किस तरीके से अच्छा बनाया जाए वो सीखना तो उन्होंने start किया blogging जहां पे वो अपने recipes के बारे में लिखना start किया and then 2009 के दर उन्होंने YouTube चैनल पे अपने videos upload करना start किये and दीरे दीरे करते गए करते गए and आज की rate में इंडिया का सबसे बड़ा cooking को अगर YouTube चैनल है तो है नीशा मधुलिका का and right now वो आज की rate में multi millionaire है पस आपको करना ही है कि आपके passion को लोगे need के साथ कैसे connect करगे वहाँ से profit किया जाए इसके अंदर आपको कोई investment करने की ज़रूरती नहीं पड़ेगी आपको सिर्फ net internet चाहिए and एक अच्छा smartphone चाहिए और आप वहाँ से बहुत अच्छा कासा business start कर सकते हो तो आपको सिर्फ देखना है कि आपके पास इसा कौन सा passion है जो लोगों की need के साथ connect कर सकते हो and वहाँ से आपका पहला business start हो सकता है second rule है connect with skill कई बार से passion के ज़री पैसे कमाना बहुत दोदा difficult हो जाता है इसलिए हम हमारे passion के साथ कुई skill को add करना पड़ता है जिसके ज़री customer की need हम अच्छे satisfy कर पाए मारल आपका passion है teaching और लोग की need है कि बच्चे पढ़ते हैं बच्चे पढ़े ऐसा कुछ हो तो हम उनसी teacher के साथ पढ़ाए तो आपको करना है कि आपको passion teaching के साथ दो skill को add करना है पहली animation skill और दूसरी digitalization skill अब आपको बच्चों को online उनके घर पे बैठे बैठे with animation पढ़ाना है जिसके जरी customer की need भी complete होगी यानि parents भी खुश होगे और वही parents आपके पास ही उनके बच्चों को पढ़ने के लिए बेजेंगे इसी तरीके से आपको अपने passion के साथ कोई छोटी से skill को add करना है यहाँ पर मैं example दूँगा रमेश बाबू का जो बैंगलोर के रहने वाले थे सिर्फ जो छोटी से shop के अंदर बाल काटने का काम करते थे लेकिन उन्होंने अपने passion के साथ एक skill को add गया business skill को जब उन्होंने अपनी life के अंदर पहली कार ली तो उन्होंने वहाँ पे बिजनस skill को add गया और उसको rent पर देखकर किस तरीक से मैं profit generate करू उसके बारे में सोचा दीरे दीरे करते करते आज की दोसों से भी ज़ादा गाडियों को खुद ओनर है और बहुत अच्छा कासा पैसा कमाते है और उनकी गाडियों के लिस्पे रॉयल स्रॉय, BMW, Mercedes, SE गाडिया है तो बस आपको देखना है कि आपके passion के साथ आप कॉंसी skill add करके extraordinary product लाकर market के अंदर अच्छा कासा पैसा कमा सकते हैं third rule है add value हर इनसान को अपनी life के अंदर या तो कुछ चीसे जदा चाहिए होते है या तो कम चोँए होते है जयादा क्या चाहिए love, safety, quality ये सारी चीज़े हर इनसान को जदा चाहिए कम क्या चाहिए problem, stress, costly ये हर इनसान को कम चाहिए होते है आपको देखना है कि आप किसी इंसान के लाइफ के अंदर कुछ चीज़े जादा करके या कुछ चीज़े कम करके उनकी लाइफ में value एड़ करके पैसे कमा सकते हो इसी चीज़ को राहूल जैन ने देखा जब वो मुंबई के malls में गूम रहे थे तो वहाँ पे उन्होंने नोटिस किया कि वहाँ पे राजस्तानी प्रोड़क्ट बहुत ज़्यादा कॉसली सेल हो रही है और लोगों को कॉसली ज़्यादा नहीं पसंद है तो उन्होंने 20,000 रुपे के इन्वेस्मेंट के साथ एक e-commerce platform स्टार्ट किया e-craft.in करके जहां पे वो राजस्तानी हैंडी क्राफ्ट को बहुत ही कम प्राइस के अंदर सेल करना स्टार्ट किया और राइड नाओ उनकी वही e-commerce platform 12 करोड का टर्न ओवर करता है इसी तरीके से आपको देखना है कि आप कोई product लाके किसी इंसान की life में कोई value add कर सकती हो इसी तरीके से आप भी अपना business start कर सकती हो जैसे राई जैन ने किया आपको इसे इसे तरीके से याप किस तरीके से किसी इंसान की life में कोई value add कर पाओ Rule 4. Connect and collaborate पाइसे नहीं होते कज़ी सब्सक्राइए बढ़ेसें लिघ्ए को सबस्क्राममें सबस्क्राइब में सब्सक्राइब करके लिए पेलाव सब्सक्राइब गाव में उस सब्जी को 120 रुपे में सेल करता था एंद दिन का 20 से 25 रुपे कमा दाता है एक बार उसने क्या किया कि गाव के सारे सब्जी वालों के साथ इसे 50 रुपे कमाने लगे इसी तरीके से कुलाबरेशन का पावर बहुत बड़ा होता है और इसे पावर को कैलाश कटे करने समझा जो एक जमाने में सिफ कल्कुलेटर एंड रेडियो रिपेर करते थे एंद महीन एका सिफ 400 रुपे कमाते थे उनके पास लेकिन बिजनेस करीब करीब 400 करोड है और जिस कंपनी को आज आप क्विक हील के नाम से जानते हो यह स्काईलाश काटे गार जो क्विक हील के महिलाए है जो घर में कुछ ना कुछ बनाती है कुछ ना कुछ बेचने का ट्राइक कर रही है तो आपको उन सब को एक प्लेटफॉर्म पर आना है और साथ में मिलकर साल करना है जिसके वाज़े से आपका एक अच्छा नाम भी बनेगा और लोग आपसे जादा खरी देंग हर इंसान की लाइफ मेंडा कोई ना कोई प्राब्लेम होती ही है चाहे वो छोटी प्राब्लेम हो चाहे वो बड़ी प्राब्लेम हो अगर आपकी प्रोड़क किसी की लाइफ के कोई प्राब्लेम को सॉल करेगी तेन डेफिनेटली आप उस प्रोड़क के जरीए बहुत एक start-up की शुरुवात की farm to kitchen जहां भी आप घर पर बैठे-बैठे home deliver करवा सकते हो direct farm के fresh fruits and fresh vegetables को यह आईडिया बहुत अच्छा कासा काम कर गया एन आज के रिनो डेली 300 से भी ज्यादा deliveries करते हैं उनका business बहुत अच्छा कासा earn करता है इसी तरीके से आपको देखना है कि आपके आसपास कोई problems हो रही है उस problem को solve करती हूँ को product मैं बना सकता हूँ अगर आपने यह कर दिया ना तो then definitely आप बहुत अच्छा कासा business कर पाओगे और आप भी product brand बन सकती है इसी तरीके स आप इस 5 rule को apply करके business start कर सकते हो चाहे वो आपका passion हो गया चाहे को skill एड़ करके चाहे को value एड़ करके चाहे collaboration करके या चाहे problem solving product design करके इस 5 rule के जरीए अब बहुत बड़े-बड़े business कर सकते हो अब सोचना आपको है कि आप किस तरीके से business start कर सकते हो अगर अभी तक आपने ह और आपको मिलकर हमारे इंडिया को आत्म निर्भर बनाना है एंड लोगों को business के लिए encourage करना है और अगर अभी तक आपने हमारे Instagram पेज को follow नहीं क्या तो उसे भी कर देना वहाँ पर हमारे साथ 26,000 entrepreneurs हैं जिनको हम daily education देते हैं startups and business के regarding तो आपको भी महाँ से education लेना है and आपके लिए वीकेंड वेवेल